प्रिय शिक्षार्थियों, मैं Pardeep Kumar Pandey, आचार्य शिक्षा शास्त्र एवं प्रभारी शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज, आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिवादन करता हूं। आज मैं आपसे कुछ शिक्षा शास्त्र के संबंध में चर्चा के लिए आप सबके सामने उपस्थित हुआ हूं। प्रिय शिक्षार्थियों, शिक्षा शास्त्र स्नातक स्तर के विषय के अंतर्गत आपका प्रथम प्रश्न पत्र, जिसका शीर्षक है शिक्षा के सिद्धांत, Principles of Education, के अंतर्गत जो प्रथम इकाई है शिक्षा की अवधारणा, इस पर पूर्व में हम लोग इकाई एक के अंतर्गत यह चर्चा कर चुके हैं कि शिक्षा का प्रत्यय, शिक्षा का अर्थ और उससे संबंधित संप्रत्यय क्या है। आज हम लोग जो इसी प्रश्न पत्र की दूसरी इकाई है, जिसका शीर्षक है सामाजिक एवं वैयक्तिक उद्देश्य। किसके? शिक्षा के सामाजिक एवं वैयक्तिक उद्देश्य, इस पर चर्चा करेंगे। मैं इस चर्चा पर आऊं इससे पूर्व जो हम लोगों ने चर्चाएं की हैं शिक्षा की अवधारणा के संबंध में, उसमें एक बिंदु की चर्चा और आवश्यक हो जाती है कि शिक्षा के प्रकार हमने प्रत्यय समझ लिए, उससे संबंधित प्रत्ययों पर भी चर्चा कर ली। शिक्षा के प्रकार या शिक्षा के रूप को भी जानना आवश्यक है, क्योंकि वो अभी तक आपके संज्ञान में, अनुभवों में आए जरूर हैं, परंतु उनको व्यक्ति पर्टिकुलर जिन नामों से हम शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत जानते हैं वो जानना आवश्यक है। शिक्षा के मुख्यतया आपके अनुभव में तीन रूप आए होंगे, या उन्हीं रूपों को हम तीन प्रकार भी कह सकते हैं।
ये तीन प्रकार कौन-कौन से हैं? आपने जब जन्म लिया, घर में माता-पिता ने आपको सिखाया कि ऐसे बैठो, ऐसे उठो, कौन आएगा ये अभिवादन करो, पड़ोस में किसी ने आपको बताया कि इस रास्ते जाओ, इस रास्ते मत जाओ, ये चीज़ यहाँ पर है, ये चीज़ वहाँ पर है, ये चर्चा में आते हैं। इसके अलावा आप जब बड़े हो गए, शिक्षित हो गए, आपने टीवी देखना प्रारंभ कर दिया, आपने समाचार पत्र पढ़ने प्रारंभ कर दिए, आपने विभिन्न विद्वानों के प्रवचनों को सुनना प्रारंभ कर दिया। इन सब के माध्यम से आपने बहुत सी बातें सीखी। इसके साथ साथ आप विद्यालयों में गए, आप लोगों ने विद्यालयों में कुछ विषयों का अध्ययन किया, कुछ कौशल सीखे आपने, कुछ ज्ञान अर्जित किया। परंतु इन सब के अलावा एक रूप और आता है। जब हम लोगों ने शिक्षा के प्रत्यय की चर्चा की थी तब हमने ये कहा था कि कुछ विद्वानों ने शिक्षा के संप्रत्ययों के अंतर्गत ये बताया कि शिक्षा दो ध्रुवीय प्रक्रिया है, जिसके दो ध्रुव हैं, एक शिक्षक है और एक शिक्षार्थी है। परंतु इससे और आगे बढ़ते हुए कुछ विद्वानों ने कहा कि शिक्षा दो ध्रुव वाली नहीं है, इसके तीन ध्रुव होते हैं। Education is a tripolar process. शिक्षक, शिक्षार्थी और पाठ्यक्रम। कुछ विद्वानों ने और आगे बढ़े, बोले नहीं, इसमें तीन के साथ एक चौथा तत्व भी होता है। जो शिक्षा की प्रक्रिया है उसमें शिक्षक होता है, शिक्षार्थी होता है, पाठचर्या होता है, साथ ही साथ सीखने की परिस्थितियां, एनवायरनमेंट, पर्यावरण, सीखने का पर्यावरण भी महत्वपूर्ण ध्रुव है। यदि सीखने की स्थितियां, परिस्थितियां अनुकूल नहीं है तो वो सीखना संभव नहीं होता है। अगर सीखना संभव नहीं है तो शिक्षा की प्रक्रिया नहीं चल सके। इन चर्चाओं के अलावा जब हम बात करते हैं इन ध्रुव में शिक्षक की, तो वर्तमान में आप अनुभव कर रहे होंगे कि बहुत सी ऐसी शिक्षाएं हैं, तरीके हैं जहां पर शिक्षक होता ही नहीं है। फिर कौन सिखाता है? वो आप लोग जानते हैं, वो ऑनलाइन शिक्षा है, वो दूरस्थ माध्यम की शिक्षा है, जहां शिक्षक का स्थान या तो बहुत कम होता है या शिक्षक सामने उपस्थित नहीं होता।
तो ये जो तीन तरह की स्थितियाँ आपने देखी हैं, एक विद्यालयी शिक्षा है, उसको देखा आपने कि वहाँ पर स्थान निश्चित है, नियम निश्चित हैं, समय निर्धारित है, क्या पढ़ना है ये भी निर्धारित है, कैसे पढ़ाना है ये भी निर्धारित है। अर्थात स्थान, समय, सीखने और सिखाने वाले, जहाँ पर इन सभी चीज़ों की एक औपचारिक व्यवस्था होती है और उस व्यवस्था के अंतर्गत जब हम ज्ञान और कौशल सीखते हैं तो शिक्षा के इसी प्रकार को हम फॉर्मल एजुकेशन या औपचारिक शिक्षा कहते हैं। अब दूसरी चर्चा हमने की कि जहाँ पर ये सब नियम कुछ भी नहीं होते, ना वहाँ कोई आयु का बंधन है, ना ही वहाँ किसी नियम का बंधन है, ना ही वहाँ किसी समय का बंधन है। बिल्कुल स्वतंत्र रूप में आप समाचार पत्रों से सीख सकते हैं, आप प्रकृति से सीख सकते हैं, आप बुजुर्गों से सीख सकते हैं, आप टीवी के माध्यम से सीख सकते हैं। अर्थात इन सब औपचारिकताओं से जो मुक्त व्यवस्था है, अर्थात औपचारिकेतर, यानी औपचारिकताओं से बिल्कुल अलग, उसी शिक्षा के रूप को हम इनफॉर्मल एजुकेशन कहते हैं, जिसका दूसरा नाम निरौपचारिक या औपचारिकेतर शिक्षा है। अब इन दोनों की जरा बीच की स्थिति देखिए, जिसकी अभी हमने आपने चर्चा की कि नियम होंगे, कुछ व्यवस्थाएं होंगी, कुछ बंधन होंगे, लेकिन वो कितने होंगे वो औपचारिक शिक्षा की भांति नहीं होंगे। उसमें कुछ फ्लेक्सिबिलिटी होगी, लचीलापन होगा, कुछ छूट होगी, कुछ स्वतंत्रताएं होंगी। जैसे ऑनलाइन एजुकेशन, आप स्थान से स्वतंत्र हैं, आप कहाँ पर हैं, किस परिस्थिति में हैं, किस समय हैं, आप सीख सकते हैं। ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग, आयु का कोई बंधन नहीं है, स्थान का कोई बंधन नहीं है, समय का कोई बंधन नहीं है, परंतु शिक्षा आप प्राप्त भी कर सकते हैं और औपचारिक शिक्षा की भांति उनका प्रमाणीकरण भी हो सकता है। ये जो तीसरी बीच की अवस्था है औपचारिक शिक्षा का और निरौपचारिक शिक्षा का, उसका नामकरण विद्वानों ने जो किया उसको हम कहते हैं नॉन फॉर्मल एजुकेशन या अनौपचारिक शिक्षा। ये शिक्षा के जो तीन रूप हमारे सामने आते हैं उसी के क्रम में हम आगे बढ़ते हैं। इकाई दो की तरफ, जिस पर अभी हमने जिसके शीर्षक के विषय में चर्चा की, शिक्षा के सामाजिक और वैयक्तिक उद्देश्य। इस शीर्षक में एक शब्द जो जुड़ा हुआ है, यदि हम उसको नहीं समझेंगे तो हम बाकी चीज़ें नहीं समझ पाएंगे, जिसका अंतिम शब्द है उद्देश्य। तो पहले हमें आपको ये समझना पड़ेगा कि जो उद्देश्य है, जिसको अंग्रेजी हम एम्स भी कहते हैं या उसके पर्यायवाची के रूप में ऑब्जेक्टिव्स की चर्चा करते हैं या गोल्स भी कह देते हैं, लक्ष्य, ये होता क्या? हमने आपने अभी चर्चाओं में सीखा था, एक शब्द आया कि शिक्षा एक प्रक्रिया है, एक तो ये शब्द आया। तो पहले हम तो जाने कि प्रक्रिया क्या है। प्रक्रिया का मतलब एक ऐसी क्रिया जो गतिशील भी है और लक्ष्य से युक्त भी है, यानी निश्चित है, वो निर्धारित है, वो वो प्रक्रिया है। तो प्रक्रिया के लिए क्रिया जानना होगा। क्रिया क्या है? क्रिया वास्तव में कुछ भी, जो कुछ भी घटित होता है, गतिशील होता है, कार्य होता है, उन सब में क्रिया प्रधान चीजें होती हैं। एक्शन, क्रिया, जहां बिना क्रिया के कुछ नहीं होगा, और अगर क्रिया होगी तो निश्चित रूप से उसका परिणाम भी होगा। परिणाम क्या होगा? ये क्रिया के बाद जो चीज निकलेगी, जो फल मिलेगा, वही हमारा परिणाम है। तो अगर हम कहें कि जो क्रिया हम करेंगे उसका अमुक परिणाम होगा, अर्थात किसी भी क्रिया के परिणाम के संबंध में पूर्व दृष्टि रखते हुए परिणाम को निर्धारित करना, यही वास्तव में गोल या लक्ष्य या उद्देश्य एम्स कहलाते हैं। अर्थात किसी भी क्रिया या प्रक्रिया के होने पर जब हम ये पूर्व निर्धारित कर लेते हैं कि ये परिणाम होगा, वही लक्ष्य या उद्देश्य कहलाता है। जब हम इसको शिक्षा से जोड़ते हैं कि शिक्षा के उद्देश्य क्या होंगे, तो बड़ा कठिन काम हो जाता है। क्यों? क्योंकि शिक्षा का संबंध समाज से है और व्यक्ति से, दोनों से शिक्षा का घनिष्ठ संबंध है। यानी शिक्षा व्यक्ति से प्रभावित होती है, व्यक्ति शिक्षा को प्रभावित करता है, शिक्षा समाज को प्रभावित करती है और समाज शिक्षा को प्रभावित करता है। ये हम सब लोग अपने अनुभवों में जानते हैं। तो जब हम व्यक्ति और समाज को लेकर के चलते हैं और व्यक्ति और समाज दोनों की स्थितियां ऐसी हैं कि जो व्यक्तिगत आधार पर, समाजगत आधार पर और कालगत आधार पर, तीनों आधार पर ये चेंजेबल होते हैं, परिवर्तनशील होते हैं। तो जब परिवर्तनशील है तो फिर एक कैसे निर्धारित हो? इसीलिए यदि ये कहा जाए कि शिक्षा के यही एकमात्र उद्देश्य हैं, ये बड़ा कठिन और श्रम साध्य विषय भी है और लगभग असंभव भी है, क्योंकि आप ऐतिहासिक आधार पर यदि शिक्षा शास्त्र को देखेंगे तो विभिन्न समयों पर, विभिन्न देशों में, विभिन्न स्थानों पर शिक्षा के उद्देश्यों में भिन्नता प्राप्त होती है। इसीलिए यदि ये कहा जाए कि शिक्षा के यही मात्र उद्देश्य होंगे, यह संभव नहीं है। लेकिन फिर भी यदि हमने परिणामों की परिकल्पना करके अपनी यात्रा प्रारंभ नहीं की, अर्थात बिना किसी उद्देश्य, बिना किसी गंतव्य का निर्धारण किए हुए अगर हम यात्रा प्रारंभ करेंगे तो भटकना स्वाभाविक है। इसलिए एक बात तो निश्चित है कि हमें उद्देश्यों का निर्धारण तो करना ही चाहिए। अब वो कौन से उद्देश्य होंगे, क्या उद्देश्य होंगे, इस पर चर्चा आवश्यक। यदि हम जिस देश में रहते हैं, हम जिस पर्यावरण में रहते हैं, हमारी जो अपनी सांस्कृतिक विरासत है, हमारा जो अपना जीवन दर्शन है, उसके आधार पर हम निश्चित रूप से अपनी और अपने देश के शिक्षा के उद्देश्यों का निर्धारण करेंगे। अभी आपके सामने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सामने आई है। इससे पूर्व भी शिक्षा नीतियां बनी, चाहे 1986 की हो या कोठारी आयोग के आधार पर निर्मित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ। उन्नीस सौ अड़सठ में कोठारी आयोग ने विज्ञान शिक्षा को कम से कम माध्यमिक स्तर तक अनिवार्य किया। क्यों किया? तात्कालिक परिस्थितियों में देश ने ये अनुभव किया कि हमारे यहाँ आधुनिकीकरण को हमें बढ़ावा देना चाहिए, जिससे हम भी अन्य देशों की भांति वैज्ञानिक और औद्योगिक क्षेत्र में प्रगति कर सकें, और उस प्रगति के लिए विज्ञान की शिक्षा आवश्यक। इसलिए कोठारी आयोग ने इस बात की अनुशंसा की कि कम से कम माध्यमिक स्तर पर विज्ञान को अनिवार्य रूप से सीखने सिखाने पर बल दिया जाए। इसी प्रकार से जब 1986 की नीति आई, उसमें भी इसी तरीके से शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारण किया गया। कैसे किया गया? जो तात्कालिक समय था, जो तात्कालिक हमारे देश की आवश्यकता थी, जो हमारा भारतीय दर्शन था, उसके आधार पर। 1986 के बाद एक लंबा समय बीत गया।
पूरी दुनिया में बहुत सा परिवर्तन हुआ, बहुत से तथ्य सामने आए, चाहे वो हमारी सांस्कृतिक विरासत के तत्व हों, चाहे हमारे ऐतिहासिक तत्व हों, या ज्ञान विज्ञान का हमारा पुरातन और प्राचीन ज्ञान हो। देश ने अनुभव किया कि नहीं, ये तो बहुत आवश्यक है, जो पूर्व की शिक्षा नीतियों में इस पर ध्यान ही नहीं दिया गया। इसलिए पुनः शिक्षा नीति बनी और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कुछ उद्देश्यों का निर्धारण किया गया कि शिक्षा का उद्देश्य क्या हो। मूल्य आधारित शिक्षा होनी चाहिए, भारतीय संस्कृति को बढ़ावा देने वाली शिक्षा होना चाहिए, शिक्षा को समावेशी होना चाहिए, मानव निर्माण के रूप में शिक्षा होनी चाहिए। ऐसे उद्देश्यों का निर्धारण किया गया। पर यह हुआ कैसे? फिर हम पुरानी चर्चा में जाते हैं जिस पर हमने कहा कि दो व्यक्ति हैं, व्यक्ति और समाज। जरा व्यक्ति पर विचार करिए अगर आप, तो दार्शनिक हों या मनोवैज्ञानिक हों या समाजशास्त्री हों, चाहे वो लोकतंत्र में विश्वास करते हों या समाज में विश्वास करते हों, सबके अपने अलग-अलग मत हैं। उन्हीं धारणाओं में विश्वास रखने वाला एक वर्ग है जो ये कहता है कि समाज कुछ नहीं है, समाज का निर्माण व्यक्ति ने किया है, व्यक्ति है तो समाज है। मनोवैज्ञानिकों ने तो इतना तक कहा कि व्यक्ति बिल्कुल एक स्वतंत्र इकाई है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के समान नहीं है, उनमें वैयक्तिक भिन्नता है, उसकी अपनी क्षमता है, उसकी अपनी रुचि है, उसका अपना व्यक्तित्व है। इसलिए शिक्षा में व्यक्ति को महत्व दिया जाना चाहिए। एक दूसरा वर्ग है, अरस्तु ने कहा मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, तो जब मनुष्य सामाजिक प्राणी है तो अगर हम समाज को नहीं महत्व देंगे या समाज के स्थान पर व्यक्ति को महत्व देंगे तो वो उपयुक्त नहीं होगा। तो उन्होंने कहा नहीं, शिक्षा का उद्देश्य समाज से जुड़ना चाहिए। जॉन डीवी ने सामाजिक दक्षता की बातचीत की। उन्होंने कहा कि शिक्षा का उद्देश्य सामाजिक दक्षता होनी चाहिए जिसमें व्यक्ति में नागरिक कुशलता और व्यवसायिक कुशलता का निर्माण किया जा सके। कुछ जो बहुत धुर पक्षपात वाले समाज के पक्षधर थे, उन्होंने कहा कि व्यक्ति कुछ नहीं है, राष्ट्र ही सर्वोपरि है, समाज ही सर्वोपरि है। और परिणाम क्या हुआ? उसके परिणाम जर्मनी में दिखे, इटली में दिखे, ऐसे अन्य देशों में दिखे जहां पर समाज को ही सब कुछ मान लिया गया, व्यक्ति का स्थान बहुत छोटा कर दिया।
तो वो स्थिति भी बहुत उपयुक्त नहीं है। तो जब हम शिक्षा के उद्देश्यों की चर्चा करते हैं तो निश्चित रूप से हमें इन सब पहलुओं पर ध्यान देना होगा और उन पहलुओं के आधार पर हम शैक्षिक उद्देश्यों को ठीक दो आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं। एक वर्गीकरण है सार्वजनिक उद्देश्य या सार्वभौमिक उद्देश्य, या अंग्रेजी में कहें तो universal aims and individual aims, वैयक्तिक उद्देश्य। ये दोनों उद्देश्य व्यक्ति और समाज से जुड़ते हैं। सार्वभौमिक अपने आप में स्पष्ट है। सार्वभौमिक मीन्स कुछ उद्देश्य ऐसे हैं जिसका हर देश हर समय पर कहता है कि भाई ये होना चाहिए। उदाहरण के लिए आत्मानुभूति हर कोई कहेगा कि होना चाहिए। चारित्रिक निर्माण, हर स्थान हर जगह पर चित्र निर्माण आवश्यक है, सभी कहेंगे कि शिक्षा का उद्देश्य चरित्र का निर्माण होना चाहिए। सांस्कृतिक उन्नति की बात करेंगे। ये कुछ ऐसे उद्देश्य हैं जिनको हम कहते हैं कि ये सार्वभौमिक उद्देश्य हैं शिक्षा के, अर्थात ये देश और समय से परे हैं, ये सर्वकालिक हैं और ये शिक्षा के उद्देश्य हो सकते हैं और होते हैं। दूसरा जो वैयक्तिक उद्देश्य है, जो अभी हमने कोठारी कमीशन की बातचीत की, कोठारी कमीशन ने क्यों ऐसा कहा? क्योंकि वहाँ पर समय और देश, उसकी क्या आवश्यकता है। अमेरिका की कुछ और उस समय की स्थिति थी, रूस की कुछ और थी, चाइना की कुछ और थी, जर्मनी की कुछ और थी। तो उन्होंने अपने आप में उन उद्देश्यों की तरफ गए जो उनकी देश की आवश्यकता थी। तो ऐसे उद्देश्य, आधुनिकीकरण को बढ़ावा देना, इस काम को करना, ये वास्तव में समय और देशगत होते हैं। इसीलिए ऐसे उद्देश्यों का वर्गीकरण हम स्पेसिफिक या विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत करते हैं। मैंने अभी शब्द प्रयोग किया था वैयक्तिक उद्देश्य, वैयक्तिक नहीं, इसको हम विशिष्ट उद्देश्य कह सकते हैं। एक सार्वभौमिक उद्देश्य और एक विशिष्ट उद्देश्य, universal aim and specific aim. एक तो कैटेगरी ये। अब जो हमने शब्द लिया था उसकी तरफ चलते हैं, वही शब्द हैं सामाजिक उद्देश्य और व्यक्तिगत उद्देश्य। अभी हमने आपने चर्चा की कि अगर हम केवल समाज को ही महत्व देते हैं तो ना तो वो उपयुक्त है जिसके उदाहरण देखे जा चुके हैं। जहाँ तक व्यक्ति के उद्देश्य की बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है, चाहे वो मनोविज्ञान हो, चाहे वो आदर्शवाद हो, चाहे वो प्रकृतिवाद हो या अन्य कोई दार्शनिक सिद्धांत हो, सब में व्यक्ति का महत्व निर्धारित किया गया है। और ये सर्वमान सत्य है कि व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण है।
परंतु क्या व्यक्ति को ही केवल महत्व देने से, केंद्र में रखने से, जब हम बात करते हैं कि व्यक्ति को स्वतंत्र रूप में विकसित होने के अवसर देने चाहिए, जो रूसो ने कहा, जो आदर्शवादी कहते हैं कि सारी क्षमताएं व्यक्ति में निहित हैं, केवल उनको बाहर लाने की आवश्यकता है और शिक्षा ये कर सकती है। अगर हम केवल उसी को केंद्र में रख लेंगे, ना हम नागरिकता की बात करेंगे, ना हम देश की बातचीत करेंगे, तो फिर जब हम कहते हैं कि मानव एक सामाजिक प्राणी है, उसका क्या होगा? तो निश्चित रूप से ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि जब हम शिक्षा के उद्देश्यों का निर्धारण करेंगे, जो खास करके लोकतांत्रिक पद्धति है शासन की, उसमें जो उद्देश्य निर्धारित होते हैं वो बिल्कुल अपने आप में स्पष्ट है। वहाँ समाज का भी महत्व है, वहाँ व्यक्ति का भी महत्व है, वहाँ व्यक्ति को स्वतंत्रता भी है, व्यक्ति को अधिकार भी है, उसको अपने स्वविकास के अवसर भी हैं, उसमें विश्व बंधुत्व लाने के अवसर भी हैं, उसमें आपसी प्रेम की भावना विकसित करने का उद्देश्य भी सम्मिलित है। तो जब हम शैक्षिक उद्देश्यों की बातचीत करेंगे तो ना तो हम समाज को ही केंद्र में रख सकते हैं और ना ही व्यक्ति को केंद्र में रख सकते हैं, बल्कि हमको दोनों को समन्वित रूप में, क्यों? क्योंकि दोनों अन्योन्याश्रित हैं। समाज व्यक्तियों से निर्मित होता है और व्यक्ति समाज में ही रहता है, समाज के लिए ही करता है। यदि उसमें आपसी प्रेम की भावना नहीं है, यदि विश्व बंधुत्व की भावना नहीं है, वो यदि अपना विकास करेगा तो राष्ट्र का विकास करेगा। यदि उसमें देश प्रेम नहीं है तो ये भी एकांगी व्यवस्था होगी। इसलिए शैक्षिक उद्देश्यों के निर्धारण में व्यक्ति और समाज दोनों के समन्वय से आगे बढ़ना होगा, परंतु किस रूप में? अगर हम इन दोनों चर्चाओं को जोड़ दें तो शिक्षा के उद्देश्य हम निर्धारित करें तो क्या होंगे? तो इस तरीके से इन बातों के अलावा अब हम चर्चा करेंगे कि शिक्षा के अन्य उद्देश्य क्या हैं। अन्य उद्देश्यों के अंतर्गत हम उन बिंदुओं की चर्चा करेंगे जो समाज और व्यक्ति के अलावा भी ऐसे क्षेत्र हैं जो निकलते तो इन दोनों की स्थितियों से हैं, परंतु वो उद्देश्य यदि हम बिंदुवार करें तो क्या होंगे, इसकी चर्चा हम लोग अगली इकाई में करेंगे। आज के लिए, इस चर्चा के लिए मैं एक बार पुनः आपको इस बात के पुनर् स्मृति पटल पर लाना चाहता हूँ कि हमने आज दो बातों की चर्चा की कि शिक्षा के प्रकार क्या-क्या होते हैं और शिक्षा के सामाजिक और वैयक्तिक उद्देश्य से क्या तात्पर्य हैं, कितने रूप में इसको हम वर्गीकृत कर सकते हैं। हमने दो रूपों की चर्चा की, एक यूनिवर्सल एम्स सार्वभौमिक उद्देश्य और एक स्पेसिफिक एम विशिष्ट उद्देश्य, और दूसरी हमने चर्चा की शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य और शिक्षा के वैयक्तिक उद्देश्य। इन दोनों वर्गीकरण के स्पष्टीकरण से मुझे विश्वास है कि आप शिक्षा के उद्देश्यों को समझने में, ज़रूर सीख सके होंगे और आगे समझ विकसित हो सकेगी। इसी प्रकार से अन्य चर्चा के लिए हम पुनः आप सबसे मिलेंगे। आज की वार्ता को हम यहीं समाप्त करते हैं। बहुत बहुत आप सबका धन्यवाद।